Hello everyone and welcome to Achieve IAS. My name is Akash Vijayan और फिर से हमारा समय हो गया है The Hindu के एनालिसिस का। आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। आज जो हमारी डेट है वो है ट्वेंटी थर्ड जनवरी 2021। आज हमारा सैटरडे और सैटरडे को आपको पता है कि सैटरडे को अगर हम टोटल देखें तो सिर्फ आपके चार ही आर्टिकल्स, चार ही एडिटोरियल्स आपके मोस्टली आते हैं और उनमें से भी जो हमारे काम के निकलते हैं वो इतने ज़्यादा कुछ रेलेवेंट निकलते नहीं हैं, एक या दो रेलेवेंट निकल जाते हैं। तो आज भी ऐसा ही कुछ है कि एक आर्टिकल जो है, एक एडिटोरियल जो है मात्र वही रेलेवेंट है, बाकी इतना कोई रेलेवेंट आपका भी आर्टिकल आया नहीं आज तो। लेकिन बाकी का जो कुछ है वो हम ज़रूर डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पर तो चलिए, no further concession to offer government tells protesting farmers. तो कल हमने बात की थी कि जो यूनियन गवर्नमेंट है उन्होंने फार्मर्स को कहा है जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं कि हम लोग जो हैं, जो तीन कंटेंशियस फार्म लॉज हैं इनको 18 महीनों के लिए सस्पेंड कर देंगे, इनको होल्ड पर रख देंगे, हम लोग इनको इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे। सरकार ने जो ऐसा एक प्रपोजल फार्मर्स के सामने रखा था ताकि इन 18 महीनों में जितने भी डिस्प्यूट्स हैं, जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, उन सबको हम सॉल्व कर सकें और एक ऐसा एक सोल्यूशन निकाल सकें जो दोनों के लिए एक्सेप्टेबल हो, मतलब म्यूचुअली एक्सेप्टेबल सोल्यूशन वो लोग निकालने की कोशिश करेंगे इन 18 महीनों में। तो ऐसा सरकार ने फार्मर्स के सामने प्रपोजल रखा था, लेकिन जो फार्मर्स थे उन्होंने क्लियरली मना कर दिया था कि जो है हम इस 18 महीने वाले प्रपोजल को स्वीकार नहीं करते हैं। हम तो यही कहेंगे कि ये जो तीन आपके कानून हैं इनको आप ऑल टुगेदर पूरा अबोलिश कीजिए, बिल्कुल भी हम जो है इनको टॉलरेट नहीं करेंगे, पूरा टोटली जो है हम इनका अबोलिशमेंट चाहते हैं। तो कल क्या किया, कल गवर्नमेंट का स्टेटमेंट आया कि हम लोग इससे ज़्यादा कोई कंसेशन आप लोगों को दे नहीं सकते, ठीक है, इतना कंसेशन हम लोग दे सकते थे पर इससे ज़्यादा कंसेशन हमारे पास देने के लिए नहीं है। और मैं समझता हूँ कि यहाँ पर शायद फार्मर्स को थोड़ी सा यहाँ पर अपना स्टांस को अकोमोडेटिव करने की ज़रूरत थी, क्योंकि अगर गवर्नमेंट अपनी ज़िद से हटके आपके सामने प्रपोजल रख रही है कि 18 महीनों में हम लोग जो है सब कुछ सॉल्व कर लेंगे और इनको जो है 18 महीनों में इनको होल्ड पर रख देते हैं 18 महीनों के लिए, तो शायद यहाँ पर थोड़ी सी ज़िद यहाँ पर फार्मर्स को भी छोड़ देनी चाहिए थी, शायद उनको भी थोड़ा सा यहाँ पर कोऑपरेशन करना चाहिए था, ठीक है, पर उन्होंने नहीं किया, ठीक है। तो ये स्टेलमेट इस वजह से I don't think कि आने वाले कुछ समय के लिए सॉल्व हो सकता है, ठीक है। The negotiation between central ministers and farm unions came to a standstill on Friday standstill on Friday with the government saying it has no further concession to offer beyond the proposal to suspend the three contentious agricultural reform laws for 12 to 18 months. The union rejected the proposal and reiterated their demand for the repeal of the laws. वो तो चाहते हैं कि पूरा ही जो है इसको हटाया जाए। No the no date has been fixed for another meeting. तो अनदर इसके बाद की जो मीटिंग हो उसके बारे में कोई डेट अभी डिस्क्लोज नहीं की गई है।
And at the end of a four hour meeting during which ministers and union leaders were only in the same room for twenty minutes, agriculture minister Narendra Singh Tomar said the government had already presented its best proposal. मतलब यहाँ पर जो गवर्नमेंट के पास जो बेस्ट सोल्यूशन था गवर्नमेंट ने उसको अपने पास से ऑफर कर दिया है, लेकिन फार्मर्स ने जो है इसको रिजेक्ट कर दिया है। Urging the unions to reconsider the stand, he said if they responded positively on Saturday, talks could resume. तो उन्होंने ये भी कहा कि अगर बात को समझते हुए यहाँ पर यूनियंस ने उनकी इस प्रपोजल को अप्रूव कर दिया होता तो शायद चीज़ें पॉजिटिव हो जाती और उसके बाद जो बातचीत जो चल रही है इतने समय से वो हम रिज्यूम कर सकते थे। लेकिन तो फिर शायद यहाँ से हमें थोड़ी सी इंडिकेशन मिल रही है कि अब सरकार इतनी ईगर नहीं रहेगी बातचीत करने के लिए। तो ये तो काफ़ी ख़राब एक स्थिति पैदा हो जाएगी इस सब वजह से। तो हम तो यही चाहेंगे कि बातचीत लगातार चलती रहे, एक डायलॉग जो है वो लगातार कंटिन्यू रहे, ताकि जितने भी ऑनगोइंग डिस्प्यूट्स हैं, जितने भी प्रॉब्लम्स हैं, जो स्टेलमेट है, ये सब ब्रेक हो सके, एक कंक्लूजन जो है, एक रिजल्ट जो है वो निकल कर आ सके, एक डील जो है इन दोनों के बीच में स्ट्राइक की जाए। ठीक है, क्योंकि हम भी नहीं चाहते कि फार्मर्स जो है इतनी ठंड में इतने अपना काम काज छोड़ के, अपने घर बार को छोड़कर यहाँ पर रोड पर बैठे रहें, हम भी नहीं चाहते हैं। ठीक है, तो सब कुछ जल्दी से जल्दी हो, अच्छे से अच्छा हो। तो नेक्स्ट आपका है, हम यहाँ पर बात करेंगे सेंसस से रिलेटेड आपका ये एडिटोरियल आया है, a new framework around caste and the census. तो रिसेंटली क्या हो रहा है कि रिसेंटली जो आपका कास्ट सेंसस है उसको लेकर काफ़ी आपकी अब मांगें उठ रही है कि जो है हम लोग हम लोगों को कास्ट सेंसस ऑर्गेनाइज करवाना चाहिए। ठीक है, तो उस बारे में बात करेंगे कि जो सेंसस है उसकी कुछ यहाँ पर क्या क्या प्रॉब्लम्स है और कास्ट सेंसस जब होगा तो वो कितना इंपॉर्टेंट होगा और क्या उसमें प्रिकॉशंस बरतने की बरतने की ज़रूरत जो है हमें पड़ सकती है। ठीक है, तो इस पूरा आर्टिकल में हम लोग जो है उसी बारे में यहाँ पर आपकी बात करेंगे। तो चलिए एक बार इसको करते हैं। Enumerating, describing and understanding the population of a society and what people have access to and what they are excluded from is important not only for social scientists but also for policy practitioner. तो यहाँ पर स्टार्टिंग में उन्होंने थोड़ा सा बैकग्राउंड इन्फॉर्मेशन में बताया गया है कि सेंसस की इम्पोर्टेंस क्या होती है। ठीक है, क्योंकि सेंसस से हमें जो है एक काफ़ी वाइड रेंज का डाटा हमें मिलता है। ठीक है, हमें ना सिर्फ कंट्री की ओवरऑल पॉपुलेशन के बारे में बल्कि उनकी डेमोग्राफिक जो पर्टिकुलर्स हैं उनके बारे में हमें जानने को मिलता है। तो ना ये सिर्फ सोशल साइंटिस्ट के लिए आपका इंपॉर्टेंट नहीं है, बल्कि जबकि पॉलिसी मेकर्स हैं उनके लिए भी आपका ये डाटा काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। ठीक है, पॉलिसी प्रैक्टिशनर्स के लिए भी काफ़ी डाटा ये आपका इंपॉर्टेंट हो जाता है और जो पॉलिसी मेकर्स होते हैं उनके लिए भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है, क्योंकि अगर हम सेंसस लेंगे और हमें पूरी इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि यहाँ पर ये प्रॉब्लम है, उस एरिया में ये प्रॉब्लम है, इस कम्युनिटी के साथ ये प्रॉब्लम है, ऐसे ऐसे ये प्रॉब्लम है, तो फिर हमारे पास अगर डाटा पूरा अवेलेबल होगा तो ज़्यादा ईजी हमारे लिए हो जाएगा कि हम लोग पॉलिसी उसी के अकॉर्डिंग मेंटेन कर सकें। ठीक है, क्योंकि दस सालों के बाद जो है आपको एक सेंसस कंडक्ट करवाया जाता है। तो इन दस सालों में जो आपके कंक्लूजन निकल कर आएंगे इन पूरे दस सालों के, तो वो फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेस उनके ज़रूर हमें देखने को मिलेंगे। तो उनके साथ डील करने के लिए जो है हमें काफ़ी ईजी हो जाता है जब हमारे पास इन दस सालों का इतना कॉम्प्रिहेंसिव डाटा हमारे पास अवेलेबल होता है। In this regard the census of India, one of the largest exercises of this kind, enumerates and collects demographic and socio economic information. तो सेंसस ऑफ इंडिया जो है वो demographic and socio economic information आपका गैदर करता है, ठीक है, demographic and socio economic information. और इसकी भी अपनी History है। History वही है कि 1881 में जो है आपका सबसे पहले बार आपका सेंसस कंडक्ट करवाया गया था कॉलोनियल रूलर्स के द्वारा, ठीक है। डेकेनियल सेंसस हमारा होता है, मतलब एक दशक में एक बार ये सेंसस हमारा कंडक्ट करवाया जाता है, ठीक है। Its access to resources and to map social change, तो यहाँ पर इंडियन पॉपुलेशन की पूरी इन्फॉर्मेशन निकाली जाती है, ठीक है। भारतीय जनसंख्या की की आ, कितना चेंज हमें जनसंख्या में देखने को मिला है और कितने लोगों के पास जो है रिसोर्सेज का एक्सेस है, और अगर है तो किस मात्रा में है, और अगर नहीं है तो क्यों नहीं है, किन कारणों की वजह से नहीं है और कितनों के पास नहीं है। और सोशल चेंज जो हमारे में आते हैं, ऑक्यूपेशनल चेंज जो आते हैं हमारी सोसाइटी में, उन सबको भी जो है सेंसस के द्वारा यहाँ पर दिखाया जाता है। सोशो इकोनॉमिक सेंसस इसका एक पार्ट रहता है। However, as early as the 1940s, W W M Eates, Census Commissioner for India for the 1941 census, had pointed out that census is a large, immensely powerful but blunt instrument unsuited for specialized inquiry. लेकिन जो हमारे डब्ल्यू डब्ल्यू एम ईट्स थे, ठीक है, आपके कॉलोनियल आपके ऑफिशियल थे ये, जिन्होंने बताया था कि जो सेंसस है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, काफ़ी पावरफुल डाटा हमें से मिलता है, लेकिन अगर किसी स्पेशलाइज्ड इंक्वायरी के बारे में हमें इन्फो निकालनी है तो उसको लेकर जो है काफ़ी ब्लंट आपका ये इंस्ट्रूमेंट उन्होंने बताया इसको, ठीक है, काफ़ी ब्लंट एक इंस्ट्रूमेंट बताया गया, ये रहा आपका ब्लंट इंस्ट्रूमेंट, ठीक है। This point has also surfaced in later critics. तो उसके बाद जो आपके लोग आए, स्कॉलर्स आए, उन्होंने भी जो है इस पॉइंट को आगे रखा कि स्पेशलाइज इंक्वायरी के लिए आपका सेंसस इतना जो है अप्रोप्रिएट नहीं है। As historian and anthropologist Bernard Cohn है demonstrated, the census may in fact produce an imagination society which suggest the epistemological complexities involved. ठीक है, तो कॉम्प्रिहेंसिव अंडरस्टैंडिंग के लिए जो है उन्होंने बताया कि कॉम्प्लेक्स सोसाइटी को समझने के लिए सेंसस जो है इतना आपका कोई डाटा या इतना आपका कोई अच्छा रोल प्ले नहीं कर पाएगा। Well the usefulness of the census can not be disregarded. Usefulness को हम डिसरिगार्ड नहीं कर सकते, ठीक है, जाहिर सी बात है, ऐसा नहीं है कि अगर कुछ लोगों ने बोला कि सेंसस बेशक आपका ब्लंट इंस्ट्रूमेंट बताया गया, लेकिन फिर भी जो उसकी यूज़फुलनेस है, जो उसका उपयोग है वो बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा वो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है और काफ़ी इंपॉर्टेंट उसका डाटा भी होता है, ठीक है, काफ़ी यूज़फुल भी होता है, ठीक है। तो हम नहीं कह रहे कि यूज़फुल नहीं होता, यूज़फुल होता है, लेकिन कुछ कुछ आपके ऐसे टॉपिक्स होते हैं, ठीक है, पर्टिकुलर या फिर स्पेशलाइज स्टडी के लिए, जहाँ पर हमारा ये सेंसस जो हमारा होता है डेकेनियल सेंसस, ये इतना हमारा हमें हेल्प नहीं कर पाता, ठीक है। For for instance with regard to delimitation exercise, तो डिलिमिटेशन एक्सरसाइज के लिए सेंसस का जो डाटा होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। डिलिमिटेशन आपको पता होगा क्या होता है, जो एक कॉन्स्टिट्यूएंसी में जो हमें सीट्स निर्धारित करनी होती हैं, एक कि इस कॉन्स्टिट्यूएंसी में आपकी कितनी सीट्स होंगी, ठीक है, मतलब टोटल आपके पूरे स्टेट में फिर कितनी सीट्स होंगी, ठीक है, तो वो आपका पॉपुलेशन के बेस पे किया जाता है। तो इसी वजह से जो आपका उत्तर प्रदेश है उसके पास लोकसभा की सबसे ज़्यादा सीट्स हैं, क्योंकि उत्तर प्रदेश की जो पॉपुलेशन है वो सारे स्टेट्स में सबसे ज़्यादा है, यही रीज़न है, ठीक है। तो इस वजह से जिसको हम क्या बोलते हैं, डिलिमिटेशन एक्सरसाइज। तो इसके लिए सेंसस का डाटा जो होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो डिलिमिटेशन के लिए the data of census is very very important for us, ठीक है। Then next आपका in this context the discussion around caste and its enumeration have been controversial since independence. Aggregated census data on the SC and ST on certain parameters such as education have been collected. तो लेकिन कास्ट के लिए जो डाटा निकलता है सेंसस से वो इतना होता नहीं है, ठीक है, कुछ नहीं आपका सिर्फ एजुकेशन से रिलेटेड थोड़ा डाटा जो है वो कलेक्ट कर लिया जाता है। With demands to conduct a full scale caste census gaining traction over time, some have seen the inclusion of broader caste information as a necessity to capture contemporary Indian society and to understand and remedy inequalities. तो अब जो है कास्ट सेंसस की मांग बहुत उठ उठ के आ रही है, जैसे कि मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में। तो कास्ट सेंसस की जब बात उठकर आ रही है तो ऐसा कहना है जो इसकी डिमांड कर रहे हैं कि अगर हमारे पास एक comprehensive set of data available होगा कास्ट से रिलेटेड, तो उससे जो पॉलिसी मेकर्स हैं उनको काफ़ी ईजी हो जाएगा कि वो इनइक्वालिटीज़ जो हमारी सोसाइटी में है, जो कंटेम्प्रेरी इंडियन सोसाइटी का जो सिनेरियो है उसको बेटर तरीके से जो है समझा जाए और उसी के अकॉर्डिंग जो पॉलिसीज़ हैं, जो रेमेडियल प्रोसीजर्स हैं उनको फॉलो किया जाए, ठीक है। लेकिन फिर एक प्रॉब्लम फिर ये आ जाती है कि ये जो प्रोसीजर आपका पूरा हो जाता है, अगर हम कास्ट डाटा को सेंसस में इंक्लूड करेंगे, हम कास्ट से रिलेटेड डाटा को अगर जो है कलेक्ट करेंगे तो फिर ये आपका सोशली अनटेनेबल बन जाता है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर हम लोग कास्ट से रिलेटेड डाटा अगर हम कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये जो आपकी आइडेंटिटीज़ हैं, ठीक है, जो कास्ट के बेसिस पर हमारे देश में आपको पता है कि अभी भी कहीं ना कहीं काफ़ी डिस्क्रिमिनेशन होता है, तो अगर हम उस बेसिस पे सारा डाटा कलेक्ट कर रहे हैं तो कहीं ना कहीं वो जो आपके क्लेम्स हैं, वो जो आपकी आइडेंटिटीज़ हैं उनको हम सॉलिडिफाई कर रहे हैं, ठीक है, कहीं ना कहीं उनको सपोर्ट ही कर रहे हैं ना हम लोग, ठीक है। तो कहीं ना कहीं उनको सॉलिडिफाई और हार्डन और सपोर्ट ही है जो है हम उनको कर रहे हैं, ठीक है। तो इस वजह से इसको क्या बताया गया, सोशली अनटेनेबल जो है इसको बताया गया। लेकिन फिर मैं ये कहता हूँ कि चलिए ठीक है, आपने सेंसस के बारे में ऐसे बोला, कास्ट सेंसस के बारे में, लेकिन फिर रिजर्वेशन भी तो वही है, रिजर्वेशन भी तो वही है, रिजर्वेशन में भी तो आप रिकग्निशन दे रहे हैं ना कि हाँ भाई आपकी कास्ट ये है, ठीक है, आपके साथ डिस्क्रिमिनेशन हुआ तो आइए आपको हम इतनी रिजर्वेशन देंगे, आपको जो है इतनी लीनियंसी दी जाएगी, इतनी छूट आपको दी जाएगी, तो फिर वो भी तो वही है। तो इतनी प्रॉब्लम फिर इससे क्यों और उससे क्यों नहीं, ठीक है। तो मेरा ये पर्सनल ओपिनियन है, ठीक है। मैं नहीं चाहता कि इस ओपिनियन से कोई इन्फ्लुएंस हो या किसी का आ, कोई थिंकिंग या फिर किसी के विचार जो है वो कॉन्फ्लिक्टिंग हो किसी के साथ, ठीक है। These discussion along with various counter arguments are not new. Commenting on the 1941 census, Census Commissioner Eates observed that thanks to the acute interest in community figures, practically all communities at this time were census conscious and took pains to see their houses were in the last list and uh, that they themselves were counted. तो फिर उन्होंने अपने लाइफ का एक इंसिडेंस बताया था यहाँ पर, ठीक है, तो वो इतना हमारे काम का नहीं। The other concern is whether an institution such as the caste can be even be captured completely by the census, ठीक है। तो अगर एक जो आगे की जो एक एप्रीहेंशन बताई गई कि कि एक प्रॉब्लम ये है कि क्या इस सेंसस की पूरी एक्सरसाइज से एक कास्ट की पूरी इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। Questions remain on whether the SECC is able to cover the effects of caste as an aspect of Indian social structure, और जो इफेक्ट्स जो कास्ट के हो रहे हैं, ठीक है, जो डिस्क्रिमिनेशन, जो आपकी बाकी की जो प्रॉब्लम्स हैं, क्या उनको भी इस सेंसस के द्वारा कलेक्ट या रिकॉर्ड किया जा सकेगा या नहीं किया जा सकेगा, ठीक है, वो आपकी प्रॉब्लम है। उसके बाद जो न्यूसेंस जो क्रिएट होती हैं, ठीक है, कास्ट की वजह से, ठीक है, that shape the caste and simultaneously the ways in which caste shapes everyday life in India, ठीक है, तो मतलब किन प्रॉब्लम्स की वजह से कास्ट को शेप किया जाता है और फिर उसी कास्ट की वजह से जो सोसाइटी में जो चेंजेस आ रहे हैं, ठीक है, उनको शेप किया जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो आपकी काफ़ी मैटर करती हैं, क्या इनको किया जाएगा। Then उन्होंने लास्ट का फिर आपका बताया, सॉरी हाँ लास्ट का फिर उन्होंने बताया आपको कि जो सेंसस है और एस है वो दोनों काफ़ी अलग चीज़ें हैं, ठीक है। जो आपका सेंसस है वो आपका कलेक्ट किया, वो आपका जो है होता है सेंसस एक्ट ऑफ 1948 के तहत जो है वो रजिस्टर होता है, ठीक है। तो उसमें जो आपका डाटा होता है वो पूरा कॉन्फिडेंशियल उसको कंसिडर किया जाता है। वही अगर हम दूसरी तरफ बात करें एस तो वो जो है ओपन रहता है, ठीक है, गवर्नमेंट डिपार्टमेंट जो है वो इसको ओपनली इस्तेमाल कर सकते हैं अपनी पॉलिसी को मेंटेन करने के लिए या कुछ और करने के लिए, ठीक है। तो काफ़ी ओपन आपका इसमें डाटा रहता है, काफ़ी ट्रांसपेरेंसी जो है इसमें आपकी रहती है, इसको कॉन्फिडेंशियल नहीं रखा जाता, ठीक। A roadmap, what is needed then is a discussion on the caste data that already exists, how it has been used and understood by the government and its various department to grant or withdraw benefits, and also its utility for the important academic exercise of mapping social inequalities and social change. Then last में फिर उन्होंने फिर ये आपके बारे में बताया गया है कि जो आपके ये सेंसस डाटा है इसमें हम लोगों को नेशनल सैम्पल सर्वे और जो आपका या फिर नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे, ठीक है, आपको पता है कंडक्ट करवाया जाता है ना ये, इससे रिलेटेड हमने एक वीडियो भी कुछ दिनों पहले अपने प्लेटफॉर्म पर अपलोड की थी, आप उसको जाके देख सकते हैं, ठीक है। तो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे में जो हमारा जिन पैरामीटर्स पर डाटा कलेक्ट किया जाता है या जो डाटा कलेक्ट किया जाता है उनको भी जो है हम लोग सेंसस डाटा के साथ पाइल कर सकते हैं या फिर उनके साथ अटैच कर सकते हैं, ठीक है। तो इससे क्या होगा कि जो पूरा आपका ये इन्फॉर्मेशन जो आपकी हो जाएगी, जो पूरा जो डाटा निकल कर आएगा वो पूरा क्या हो जाएगा, कॉम्प्रिहेंसिव हो जाएगा। उसमें फिर अलग-अलग पैरामीटर्स के बेसिस पर हम लोग डाटा चेक कर सकेंगे, डाटा देख सकेंगे, ठीक है। The linking of the census with the National Sample Survey data has been suggested in past by scholars such as Mamta Murthy and colleagues. और ये जो यहाँ पर सजेशन दिया गया है इसको पहले भी काफ़ी सारे स्कॉलर्स ने सजेस्ट किया है कि हम लोग जो है कास्ट सेंसस के डाटा के साथ बाकी जो आपका national family health survey N F H S survey उसका जो डाटा है उसके साथ हम उसको कंपाइल कर सकते हैं, जिसके बाद काफ़ी ईजी और एक कॉम्प्रिहेंसिव डाटा हमारे सामने निकल कर आएगा। देन है आपका statistician such as Atanu Biswas pointed out that census operation across the world are going through significant changes, employing methods that are precise, faster and cost effective, involving coordinating coordination between different data sources. तो फिर उन्होंने बताया कि जो अराउंड द वर्ल्ड जो सेंसस मेथडोलॉजी है वो काफ़ी इवॉल्व हो रही है, ठीक है, काफ़ी प्रिसाइज, फास्ट और कॉस्ट इफेक्टिव जो है वो बनती जा रही है, ठीक है। Care must however be taken to ensure the digital alternatives and linking of data sources involving census operations are inclusive and non-discriminatory. Then उन्होंने बताया कि जो डिजिटल ऑल्टरनेटिव्स निकल कर आ रहे हैं वो काफ़ी इंक्लूसिव और काफ़ी नॉन डिस्क्रिमिनेटरी हैं, क्योंकि अगर in person census data collect किया जाएगा तो कहीं ना कहीं उनका भी कुछ पर्सनल ओपिनियन होगा, तो हो सकता है कि वो आपका थोड़ा सा डिस्क्रिमिनेटरी हो जाए, ठीक है। उसके मन में जो उसके मन में जो उसके पर्सनल ओपिनियंस हो गए, हो सकता है उनसे इन्फ्लुएंस होकर उसका जो पूरी प्रैक्टिस है वो आपकी डिस्क्रिमिनेटरी हो जाए। लेकिन डिजिटल सोर्सेज के थ्रू अगर हम सब कुछ ऐसा करेंगे तो उनका तो कोई ओपिनियन होता नहीं है, मशीनों का क्या ओपिनियन होगा, मशीनों का तो कोई ओपिनियन नहीं होता, तो वो आपका नॉन डिस्क्रिमिनेटरी होगा, काफ़ी इंक्लूसिव जो आपका पूरा प्रोसेस है वो हो जाएगा। देन उन्होंने बताया टाइम लैग एंड प्लानिंग कि दोनों ने दो इशू बताए कि इंडिया में आपकी दो प्रॉब्लम्स हैं इससे रिलेटेड, ठीक है। एक आपका टाइम लैग कि जो ई सेंसस के बीच में जो गैप होता है वो काफ़ी बड़ा है, दस सालों का होता है वो, ठीक है। और फिर जो डिले हो, होता है डाटा को रिलीज़ करने में वो काफ़ी ज़्यादा होता है, ठीक है। उन्होंने बताया कि जो हमारा ये आपका करवाया गया था कास्ट सेंसस 2011 में, socio economic socio economic and caste census 2011 में, तो उसका डाटा जो है वो अभी पूरा तरीके से अभी तक नहीं निकला हुआ, ठीक है। दस साल आपके हो चुके हैं, ठीक है, लेकिन अभी तक जो है, ठीक है, लेकिन अभी तक जो है आपका कोई डाटा निकल कर नहीं आया है। While the census authorities present documents on methodology as part of a policy of transparency, there needs to be a closer and continuous engagement. तो ट्रांसपेरेंसी और यहाँ पर कंटिन्यूस एंगेजमेंट की बात जो है यहाँ पर आपकी कही गई है, ठीक। Before another S E C C is conducted, a stock taking of the previous exercise of what has been learned from it and what changes are necessary beyond changing exclusionary criteria for beneficiaries of state support are crucial to enable the census to facilitate effective policy work and academic reflection. ठीक है, तो यहाँ पर जो है उसी के बारे में आपकी पूरी बात की गई है। तो नेक्स्ट चलते हैं आपका नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये है हमारा म्यांमार, मॉरिशस और साइशल से रिलेटेड आपका ये है। इसमें बताया गया है कि जो इंडिया की जो वैक्सीन है कोविशील्ड, वो आपकी वो अब आपकी म्यांमार, मॉरिशस, साइशल को जो है इंडिया के द्वारा एक्सपोर्ट की जाएगी। ठीक है, large consignment of Covishield vaccine doses were flown in special Indian aircraft to Seychelles, Mauritius and Myanmar. तो इंडिया की कौन सी डिप्लोमेसी इसको बोला जा रहा है? मैत्री डिप्लोमेसी। मैंने यहाँ पे हाईलाइट किया हुआ है, मैत्री डिप्लोमेसी जो है इसको बोला जा रहा है, तो उसका नाम याद रखना आप। ठीक है, तो काफ़ी अच्छा ये एक फ्रेंडली जेस्चर इंडिया के द्वारा है कि साइशल, मॉरिशस और म्यांमार को हम जो है वैक्सीन प्रोवाइड करेंगे। और ठीक, और हमने अभी भूटान को भेजा है, नेपाल को भेजा है, और कल के हमने एनालिसिस में बात किया था कि हम जो है ब्राज़ील को भी ये वैक्सीन जो है भेजने वाले हैं। तो एक बार आप तो एक बार मैप में आप दिखाता हूँ मैं आपको कि कौन सी कंट्री कहाँ पर है। ठीक है, तो पहले मैं म्यांमार दिखाता हूँ आपको, ये आपका म्यांमार है। ठीक है, इंडिया के साथ इसकी बाउंड्री लगती है। ठीक है, बड़ा करके दिखाता हूँ, देख लीजिए, ये पूरा आपका म्यांमार है। ठीक है, इंडिया के साथ देखिए इसकी बाउंड्री आपकी लगती है, बांग्लादेश के साथ लगती है। ठीक है, तो नेक्स्ट फिर हमारा जो है वो है आपका साइशल्स। ठीक है, साइशल एक बहुत छोटा सा एक आइलैंड कंट्री है। ठीक है, दिखाता हूँ मैं, ये आपका यहाँ पे साइशल्स आता है। ठीक है, हाईलाइट करके दिखाता हूँ, यहाँ पर आपका साइशल आता है। ठीक है, और फिर मडगास्कर की बात करें तो मडगास्कर ये जो आपका यहाँ पर बना हुआ है ना, ये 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 आपका मडगास्कर है। बड़ा करके दिखाता हूँ, ये देख लीजिए, ये आपका मडगास्कर, ये भी एक आइलैंड जो है आपका आ, एक आइलैंड कंट्री है आपकी। ठीक है, और यहाँ पर आपका एक काफ़ी फेमस एक कौन सा कौन सा चैनल है, मोज़म्बिक चैनल है। ठीक है, देख लीजिए मोज़म्बिक चैनल काफ़ी इंपॉर्टेंट इसको माना जाता है। ठीक है, ये भी एक चौक पॉइंट है और यहाँ पर पायरेसी के जो आपके इश्यूज़ हैं ना वो काफ़ी देखने को हमें मिलते हैं। The navy to highlight operations of 1970 war, जो इंडियन नेवी हैं वो 26 जनवरी की परेड में जो 1970 वॉर के जो आपके आ, हमने अच्छे काम किए, जो हमारे ऑपरेशंस थे उनको जो है हाईलाइट किया जाएगा। तो 1971 जो इंडिया पाकिस्तान की वॉर हुई थी, जिसको हम बांग्लादेश लिबरेशन वॉर भी बोलते हैं, जिसके तहत हमने बांग्लादेश को लिबरेट करवाया था, तो उसको जो है इंडिया मतलब इंडियन नेवी जो है उनको 26 जनवरी की परेड में, 26 जनवरी की परेड में जो है उनको शोकेस करेगी। और जो किया जाएगा वो आपके दो होंगे, ऑपरेशन ट्राइडेंट और ऑपरेशन पाइथन जो किए गए थे, अंडरटेकन किए गए थे, उनके टैबल्यू जो है यहाँ पर आपके शो किए जाएंगे, ठीक है। Operation Trident and operation Python, तो उनके नाम याद रखना, ठीक है। तो ऑपरेशन ट्राइडेंट और ऑपरेशन पाइथन में आपके जो कराची हार्बर पर जो, अ, मिसाइल बोट्स थी उनके द्वारा वहाँ पर हमला किया गया था, ठीक है। कराची हार्बर पर, कराची का जो बंदरगाह था वहाँ पर जो हमला किया गया था। तो हो सकता है आपके प्रीलिम्स में आ जाए कि ऑपरेशन ट्राइडेंट और ऑपरेशन पाइथन क्या है, तो प्लीज़ आप इसको याद रखना। Then India proposes to expand research tourism in Arctic. तो इंडियन गवर्नमेंट ने आर्कटिक में अपनी रिसर्च और टूरिज़्म को बढ़ाने के लिए जो है प्रपोजल रखे हैं, ठीक है। वो sustainable tourism, mineral oil and gas exploration जैसी एक्टिविटीज़ को जो है वहाँ पर काफ़ी प्रमोट करने की कोशिश करेंगे। The draft policy is open to public comments until January 26 and has been prepared for deliberation among several ministries. तो यहाँ पर आपका ये पूरा बताया गया है, ठीक है। तो आर्कटिक में यार ऑयल एंड गैस एक्सप्लोरेशन को लेकर तो मैं इतना फेवर में हूँ नहीं, ठीक है, क्योंकि अंटार्कटिक और आर्कटिक की अगर हम बात करें तो वो अभी तक अनटच्ड है इन चीज़ों से, ह्यूमन एक्टिविटीज़ से। तो वहाँ पर भी अगर हम मिनरल and oil and gas exploration जैसी चीज़ें करेंगे तो शायद एक्सप्लोटेशन बढ़ जाए और फिर वही जो हालत हम अपने आसपास अब देख रहे हैं वो चीज़ें भी वहाँ पर होने लगे। पहले हम काफ़ी दुखी हैं कि हमने बात की थी ना कि आपकी शायद अंटार्कटिका में जो आपका आइस कवर है वो डिप्लीट हो रहा है धीरे धीरे, तो हम नहीं चाहते कि आर्कटिक में भी ऐसा कुछ हो, ठीक है। तो आर्कटिक की बात आ गई तो आर्कटिक में जो हमारा रिसर्च स्टेशन है उसके बारे में बात करते हैं, ठीक है। इंडिया का आर्कटिक में एक रिसर्च स्टेशन है जिसका नाम है हिमाद्री, तो इसका नाम याद रखना, ठीक है, कि इंडिया का जो रिसर्च स्टेशन आर्कटिक में है वो आपका हिमाद्री है, ठीक है। Himadri is India's first permanent Arctic research station located at Spitsbergen, Svalbard, Norway. It is located at the International Arctic Research Base. ये फिर आप देख लेना, ठीक है, इसको प्रोनाउंसिएशन मैं गलत नहीं करना चाहता इसकी, ठीक है। तो एनीवे, तो बाकी की न्यूज़ की अगर बात करें तो बिहार में ऐसा आपका बनाया, अब आपका कानून लाया गया है कि अगर किसी बिहार की मिनिस्टर या किसी गवर्नमेंट ऑफिशियल से रिलेटेड आप कोई ऑफेंसिव पोस्ट अगर सोशल मीडिया पे करेंगे तो आपको जो है जेल में डाल दिया जाएगा, ठीक है। Then no second attempt for UPSC aspirants. एक गवर्नमेंट ऑफिशियल जिन्होंने एनॉर्मिटी के बेसिस पर ये स्टेटमेंट दिया है, ये उन्होंने इन्फॉर्मेशन दी है कि जो UPSC एस्पिरेंट्स हैं उनको कोई सेकंड अटैम्प्ट जो है नहीं दिया जाएगा, ठीक है। कौन से एस्पिरेंट्स जिन्होंने लास्ट ईयर मतलब कोरोना वाले ईयर में जो है अपना प्रीलिम्स दिया था, उनका वो लास्ट अटैम्प्ट था, ठीक है। अगर किसी एस्पिरेंट का लास्ट ईयर लास्ट अटैम्प्ट था तो वो उसको जो है सेकंड अटैम्प्ट अब नहीं दिया जाएगा, क्योंकि ऐसी आपकी मांग उठी थी ना, कुछ एस्पिरेंट्स ने कहा था कि हमें जो है एक और अटैम्प्ट मिलना चाहिए क्योंकि वो जो आपका ईयर था वो काफ़ी अनसर्टेन था, काफ़ी प्रॉब्लम से भरा हुआ था, तो इस वजह से।
Covaxin efficacy against UK strain not proven yet. तो जो आपके स्टार्टिंग के क्लेम्स थे कि जो यूके वाला वेरिएंट है कोरोना वायरस का, उसके अगेंस्ट में कोवैक्सीन आपकी काफ़ी एफिशिएंट है, तो ऐसा कोई डाटा हमारे पास अवेलेबल नहीं है, ठीक है। अभी कोई साइंटिफिक एविडेंस, कंक्लूसिव एविडेंस हमारे पास इसका नहीं है। Then CBI books Cambridge Analytica another firm in data theft case. तो सीबीआई ने जो है एक कैम्ब्रिज एनालिटिका करके एक कंपनी है और आपकी एक और कंपनी है, उन दोनों को जो है बुक किया है क्योंकि उन पर ऐसे चार्जेस लगाए गए हैं कि करीब पाँच लाख इंडियन यूज़र्स का डाटा जो है उनके पास है, जिन्होंने फेसबुक से कलेक्ट किया है एक एप्लीकेशन के through. Perarivalan pardon plea to be considered in a week. Supreme Court का कहना है कि जो पेरारिवलन, जो आपके राजीव गांधी असासिनेशन केस के अक्यूज्ड बताए जा रहे हैं, उनके, उनकी जो पार्डन प्ली है उसको अगले एक हफ्ते में जो है उसको कंसीडर किया जाएगा गवर्नर के द्वारा। Biden respect successful India US ties. जो व्हाइट हाउस प्रेस सेक्रेटरी हैं उनका ये कहना है कि जो जो बाइडन है वो इंडिया यूएस टाइज को काफ़ी मानते हैं और काफ़ी बाई पार्टीशन सपोर्ट जो है वो उसको देना चाहते हैं। वो ये नहीं, वो ये नहीं चाहते कि सिर्फ रिपब्लिकन के द्वारा जो है इंडिया को सपोर्ट किया जाए और डेमोक्रेट्स के द्वारा सपोर्ट नहीं किया जाए। और जो बाइडन जो है हमारे ऑलरेडी इंडिया की विजिट पर आ चुके हैं जब वो वाइस प्रेसिडेंट थे ओबामा जी के अंडर, ठीक है, जब इंडिया ने न्यूक्लियर डील साइन की थी, जब वो जब वो यहाँ पर आपके आए थे। तो आज के इसमें आपको इतना ही था, इतना कुछ आज आया नहीं था, ठीक है। तो आई होप आपको सब कुछ समझ में आया होगा, कोई प्रॉब्लम आपको हुई नहीं होगी। तो मिलते हैं आपसे कल। Thank you so much. Subscribe Achieve IAS and join us on Telegram. हमारा Telegram चैनल का लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। थैंक यू सो मच, मिलते हैं आपसे कल, बाय।